हे आप सभी को नमस्कार साथियों, और आप सभी को आ, मैं शायद अपना इमोशंस, अपनी जो भावनाएँ हैं और जो जो उस परम ब्रह्म परमेश्वर का कुछ जो थिंक है, कुछ व्यवस्था में, कुछ सिस्टम में, ये अच्छे तरीके से नहीं समझा पा रहा हूँ, या आप लोग शायद समझने का प्रयास नहीं कर रहे हैं। चलो एक प्रश्न लेते हैं, एक सिंपल सा प्रश्न है और इस पर मैंने काफ़ी विचार करा, दो चार पॉइंट ऑफ व्यू रखा है, काफ़ी रिसर्च से अभी बैठ के मैं लिख रहा था इवनिंग में। तो एक प्रश्न है, आ, एक सिंपल सा प्रश्न है, एक प्रश्न लेते हैं कि देखो हम एक सिंपल प्रश्न पूछेंगे कि क्या हम, एक प्रश्न है कि क्या हम किसी को बुक पढ़ा के इतना प्रेरित कर सकते हैं, जो book read read a book इतना प्रेरित कर सकते हैं कि एक मास मोबिलाइजेशन हो सके हो सके और पूरी जो सामाजिक जो राजनीतिक व्यवस्था है, जो सोशियो पॉलिटिकल सिस्टम है में परिवर्तन लाने के लिए, चेंजेस लाने के लिए एक विशाल जनसमूह को जो मास मोबिलाइजेशन के लिए विशाल जनसमूह को एक क्रांति रिवॉल्यूशन करा सके, एक व्यवस्था के लिए, सिस्टम के लिए, ठीक है, करा सके। यदि यह संभव है तो कैसे, और if it is a possible तो हाउ, कैसे पॉसिबल हो। तो इस पे मैंने कुछ लिखा है, कुछ रिसर्च करा है, आ, कुछ रिसर्च पे हम बात करेंगे कि कुछ जो इवेंट्स हुए हैं, जो घटनाएँ परिघटनाएँ हुई। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं कि क्रांति मतलब रिवोल्यूशन, एक सिंपल से उठाएँगे, बहुत कुछ क्रांति हुई है, जैसे इंपीरियलिज्म, कॉलोनियलिज्म, एक सब क्रांति ही था। जैसे ब्रिटिश आए, हमको कॉलोनी बनाए, अपना खुद को साम्राज्यवादी बनाए, तो ये सब एक क्रांति ही था, क्रांति ही था। और इसमें हम देखेंगे कि जैसे कार्ल मार्क्स आता है, कार्ल मार्क्स जब अट्ठारह सौ अड़तालीस में एक बुक लिखता है वो कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो, तो वो क्या बोलता है कि दो वर्ग की बात करता है कि एक कामगार वर्ग और एक है पूंजीपति वर्ग, तो दोनों में पूरा समाज सोसाइटी बड़ा बटा हुआ है। तो वो एक व्यवस्था की बात करता है सर्वहारा वर्ग, एक जो सर्वहारा वर्ग, कामगार और पूंजीपति को दोनों को मिलाकर, क्योंकि वो ये बताता है कि कामगार वर्ग का शोषण हो रहा है और आ, उसका शोषण कौन, कैपिटलिस्ट क्लास, पूंजीपति वर्ग के द्वारा जो वर्कर क्लास का शोषण किया जा रहा है, उनको इतना ही वेजेस दिया जा रहा है कि जो उनका खर्चा एक दिन का चल सके, एवं वो अगले दिन के बारे में खर्चा ना बचे, ताकि वो अगले के बारे में कुछ उसके मन में आइडियाज़ ना आए, रिवोल्यूशन के बारे में सोच ही नहीं सके। इसी को वो बेड़ी बताता है और उसको बेड़ी, पैरों की बेड़ी बताता है कि एक सामाजिक परंपरा व्यवस्था में, जिसको नयो मार्क्सिस्ट आके, नौ जो मार्क्सवादी आके इसमें रिफॉर्म करेंगे। लेकिन इसके बाद जब आता है तो हम देखते हैं कि जो नाइनटीन ट्वेंटी वन का जो रशियन रिवॉल्यूशन है, उसको कार्ल मार्क्स से जो लेनिन का काफ़ी प्रभावित बताता है, इफेक्ट था, और उसके प्रभाव से वो रशियन रिवॉल्यूशन होता है। एक दूसरा हम केस स्टडीज देखेंगे कि माओ जिदांग, माओ जिदांग जो मास रिवॉल्यूशन लाता है, किसमें, चीनी क्रांति लाता है, चीन क्रांति में। लेकिन आप ये देखेंगे तीसरी हमारा एक रिवॉल्यूशन में देखेंगे, हम नेताजी सुभाष चंद्र बोस को भी देख लेंगे, जो आईएनए में आता है 1942 मोहन सिंह के बाद में, और 1943 में तो वो एक मास रेबेलियन रिवॉल्यूशन करता है, एक आर्मी बनाता है और देश को आज़ाद दिखाने के लिए, तो भी एक क्रांति ही था।
जैसे लुक लाइक भगत सिंह, ये भी एक क्रांति था ना। तो ये सारे क्रांति थे। तो क्रांति लोग लाए तो कैसे लाते थे क्या, लेकिन इनमें देखो एक बुक पढ़ा के क्या कर सकते हैं नहीं। तो देखो इसमें उत्तर नहीं, में अभी उत्तर नहीं देंगे हम ना। सोचो कि ये बुक पढ़ाते थे, इनके आइडियाज़ थे, लेनिन करा तो ग्राउंड पे पूरा वर्क करा है, ग्राउंड ग्राउंड पे। जब माओ जेदंग की बात करते हैं तो भी ग्राउंड पे पूरा काम, रिफॉर्म और वो एक मोबिलाइजेशन करा। अब आप जैसे नेताजी की बात करेंगे तो वो भी पूरा ग्राउंड पे वर्क करा है ना, ग्राउंड पे पूरा उनका फंक्शन हुआ, ग्राउंड वर्क करा, तब जाके मास मोबिलाइजेशन लोग आए, पार्टिसिपेट करे और उनको अपने हृदय से, अपने दिलों से लगा लिया, ये बात। लेकिन हम इसी तरह आगे जैसे बढ़ेंगे तो क्या बोलता है कि जो नियो मार्क्सिस्ट, इसी में हम बोल रहा था कि जो ग्रामसी क्या कहता है, ग्रामसी से कि आज की जो आधुनिक विश्व में जो लोग ना इतने धर्म, शिक्षा, संस्कृति, परंपरा की बेड़ियों में जकड़े हैं, बाइंडिंग हो चुके हैं कि वे इस व्यवस्था को ही सर्वस्व सही सिद्ध कर अपना भाग्य समझते हैं और अपने पैरों की बेड़ियों को काट नहीं पाते, तब क्या करें। मतलब वो अपने पैर की जो बेड़ियाँ हैं, जो स्कूल परंपरा शिक्षा व्यवस्था में उनको ऐसा सिखाया जाता है कि यही तुम्हारे लिए सही है और यही जो व्यवस्था है, तो एब्सोल्यूट हम देखेंगे एक्चुअल में जो सिस्टम परिवर्तित हुआ, जैसे और जो आपका जैसे मोनार्क था, राजशाही था, उसके बाद जैसे आता है गुटतंत्र, ओलिगार्की आता है, फिर अभिजात तंत्र आता है, एरिस्टोक्रेसी आता है, रिपब्लिक गणतंत्र आता है, एंड फाइनली आपका जो डेमोक्रेसी आता है, लोकतंत्र, तो ये सब रिवोल्यूशन क्रांति से ही तो आया है ना व्यवस्था। तो क्यों ना एक ऐसी व्यवस्था जिसमें कि जैसे उपयोगितावादी क्या बोलते हैं कि यूटिलिटेरियनिज्म वाले कहते हैं कि पूरी व्यवस्था में जैसे अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख, इसके लिए व्यवस्था बोलते हैं greatest number of greatest happiness, के अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख हो, इसकी बात करता है। और क्या बताता है कि पुनः व्यवस्था को यह उचित बता भी देगा क्योंकि यही व्यवस्था है, और उदारवाद में लिबरलिज्म में जाकर सारे ये लोग चुप हो जाते हैं। देन देन कब कब आता है इसका जो शिष्य था, जो आप देखेंगे उपयोगितावादी मेन आप किसको देखेंगे, जेरेमी बेंथम को देखते हैं, पॉलिटिकल थिंकर को। और उसका जो शिष्य था कौन, जॉन जॉन मिल, ठीक है, जॉन मिल का जो पुत्र आया J S Mill, John Stuart Mill, उसने लिखा कि नहीं कि उपयोगितावाद जो आप बोल रहे हैं यूटिलिटेरियनिज्म, जिसमें अधिकतम लोगों के आप अधिकतम सुख की बात करते हो, तो ये ऐसा नहीं कि एक इसमें दो चीज़ों में डिफरेंस करता है कि qualitative happiness and quantitative happiness. तो यहाँ जेरेमी बेंथम का बात था कि जो सुख है वह क्वांटिटिव क्वांटिटेटिव में था, मात्रा में, कि कितना मात्रा में उनको सुख मिले। लेकिन लॉक बोल, स्टुअर्ट मिल बोलता है, सॉरी जॉन स्टुअर्ट मिल बोलता है नहीं, जो हैप्पीनेस है ना, जो सुख है ना, वो क्या है, क्वालिटेटिव हो, कि, कि उसका गुणात्मक में हो ना कि मात्रात्मक में, कि किस गुण का सुख है। तो इसमें बताता है कि जैसे ये पिग फिलोसफी आता है कि पिग फिलोसफी को बताता है कि एक सुअर क्या है, जो सुअर क्या है वह आप कितना भी उसको गुलाब जामुन पेड़े खिला दो वो उसमें खुश नहीं होगा, वह नाले में लौट कर ही खुश होता है। इसको पिग फिलोसफी बोलते हैं कि वह नाले में जाके लौटेगा, नाले में कुछ कीचड़ खाएगा, तभी वो उस ज़्यादा हैप्पीनेस होता है। तो इसी के बोलता है कि उसका क्वालिटी क्या है ना, इसको ये बोलेगा कि वो किस क्वालिटी का हैप्पीनेस है।
कि एक्चुअल में जो हैप्पीनेस मिला है, जो सुख मिला है, जो उसको तो वो उसका क्वालिटी होना चाहिए ना कि उस फिलोसफी में कि जैसे सुअर कीचड़ में लौट कर वो अपने आप को हैप्पीनेस फील कर रहा है तो उसमें क्वालिटी नहीं है ना। तो इसकी बात करेगा कौन? जॉन स्टुअर्ट मिल बोलता है ना। तो ये इसकी बात करेगा। फिर हम क्या बात करेंगे? हैप्पीनेस प्रोवाइड करा सकते हैं विदाउट, लेकिन बिना एनी रिवॉल्यूशन के क्या ये पॉसिबल है कि देखो जितने भी व्यवस्था चेंज होती हैं, जितने भी व्यवस्था परिवर्तित होती है, इसके बाद जैसे जॉन लॉक आता है तो क्या उदारवाद का कंप्लीट वो पूरा रक्षक बनता है, वो उसका अग्र पंक्ति में वेनगार्ड बनेगा और पूरा डिफेंड करके उदारवादी व्यवस्था लाता है, जिसको कैपिटलिस्ट क्लास आज पूंजीपति वर्ग जो यूएसए में काफ़ी तरह उभरा और काफ़ी आगे बढ़ा, तो ये आ जाता है पूरा व्यवस्था। और उदारवादी व्यवस्था में जाकर पूरी सिस्टम यहीं पे, पूरी सिस्टम आज आप देखेंगे ना तो ये पूरी व्यवस्था इसी में है, इसी से फिलोसफी आता है डेमोक्रेसी, लोकतंत्र, और ये सारे व्यवस्था होके एक जगह पे ऐसे कंजस्टेड हो जाते हैं। तो अगर सारी व्यवस्था उचित है, सही है, तो फिर एक्सप्लॉयटेशन क्यों, क्यों शोषण हो रहा है ना? लोगों का शोषण नहीं होना चाहिए। अगर सारी व्यवस्था उचित है तो हम यहाँ देखते हैं ना कि अगर सब व्यवस्था ठीक है, everything is fine, everything is okay, तो वाई एक्सप्लॉयटेशन, क्यों एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, क्यों इतने करप्शन है, क्यों इतने लोगों को आ, जो लैक ऑफ अवेलेबिलिटी है, बेसिक नेसेसिटी की कमी है, क्यों है? तो इन चीज़ों पे हमके सोचना चाहिए। हमको तर्क विद्या से डिबेट करना है, डायलेक्टिक से, जैसे सुक्राट्स करता था कि एक प्रश्न उठाता था, उस पर चर्चा करता था और उस पर जो निगेटिव पॉजिटिव जो आते थे, तो इसी में होता था ना वाद विवाद। डिबेट क्या है कि पहले वाद प्रतिवाद फिर संवाद, वाद प्रतिवाद फिर संवाद, कि जो अगर दो निगेटिव भी जो विचार आते हैं ना तो वो दोनों एक दूसरे के नकारात्मक और निगेटिव पॉजिटिव है, तो उसको काट कर जो आएगा अल्टीमेटली पॉजिटिव विचार आएगा, पॉजिटिव आइडिया। तो हमें इस पे बात करना चाहिए। आज के जो सोसाइटी में देखेंगे ना, लोग बात नहीं कर रहे हैं आइडियाज़ पे, नए विचार पे, नए सोच पे। जो पुरानी लिखी पढ़ी जो बुक है, जो रटी रटाई पड़ी है, उसी पे पढ़ते हैं और पढ़ के आगे निकल लेते हैं और नया कुछ यूनिक और नया कुछ डेवलपमेंट विचार के लिए। इसीलिए जहाँ से एक बार 1991 में जब एंड अप क्या होता है, यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन होता है, विखंडन हो जाता है, और वहाँ पे जो फुकुस, यामा फुकुस में क्या बोला कि एंड ऑफ हिस्ट्री बोला, तो उसको साथ में ये भी जोड़ा गया कि एंड ऑफ आइडियोलॉजी, साथ में जोड़ दिया कि विचारधारा का अंत, और या उसने एक युग का अंत बोला था जब सेकेंड वर्ल्ड वार हुआ 1945 में, और जब रसिया में जो कम्युनिस्ट विचारधारा से जो कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी, साम्यवादी जो रिवोल्यूशन के बाद कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी को फॉलो करता था, यूएसए क्या करता था, कैपिटलिस्ट लिबरलिज्म से प्रभावित होकर कैपिटलिस्ट पूंजीवादी विचारधारा को फॉलो करा, और दोनों फॉलो करके क्या आ रहे कि दोनों आगे बढ़े। तो दोनों में ये जो कोल्ड वार का जो लॉन्ग टाइम ईरा चला ना, तो ये डायरेक्ट बैटल नहीं था, आइडियोलॉजिकल जो विचारधारा में इनमें दोनों में टसल था, दोनों विचारधारा में तनाव था, और दोनों अपने अपने विचारधारा को लेकर जो एक ध्रुव में बढ़ गया, जिसमें इंडिया बीच में आता है इजिप्ट इंडोनेशिया के साथ में, कि वो क्या बोलता है क्यूबा, देन कि हम दोनों में नहीं रहेंगे, इंडिया, इंडोनेशिया, इजिप्ट, इन लोग का वो बनता है और एक अफ्रीकी कंट्री का कंट्री का भी था। तो ये लोग कहते हैं कि नहीं, हम दोनों में नहीं रहेंगे, नैम बनाएँगे, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट, ना तो हम कैपिटलिस्ट क्लास को, ना कि हम कम्युनिस्ट को। देन दोनों हम देखेंगे एक सोशलिस्ट विचारधारा फिर इंडिया में लाता है और हम आफ्टर जो इंडिपेंडेंस के बाद ऐसी में चलते हैं। लेकिन आज जो डेमोक्रेटिक सिस्टम है ना, यहाँ लोगों को जैसे जो चाहिए, जो हैप्पीनेस चाहिए, ये नहीं मिल पा रहा है। तो व्यवस्था में सुधार, रिफॉर्म की आवश्यकता है। आइडियाज़ नए आने चाहिए, नए विचार स्प्रेड होने चाहिए। तो इस पर देखो, तर्क विद्या डायलेक्टिक्स से ही ये, ये पॉसिबल है, इसके बगैर नहीं। अगर आप तर्क विद्या करेंगे, सोचेंगे, इस पर डिबेट करेंगे, तब सारी व्यवस्था सही होने के लिए जो आएगा ना, नहीं तो फिर ये चलती रहेगी। और इस पर आपको बात करना चाहिए ना, हम बा, बार बार समझे। और जैसे उन राजनीतिक ने जो थ्योरी दी उस पर पूरी सिस्टम व्यवस्था बनी, और हम उस सिस्टम व्यवस्था पे एक कोल्हू का बैल होता है ना, वो पेराते रहता है, घूमते रहता है, घूमते रहता है, तो उसी पे हम घूम रहे हैं, घूम रहे हैं कोल्हू के बैल की तरह। तो क्यों ना एक नया व्यवस्था तर्क विद्या से, डायलेक्टिक से नई व्यवस्था है, आप सभी डिबेट करें, इस पर चर्चा करें और लिखे, राइट करें। ठीक है साथियों, नमस्कार, इतना ही संदेश आज का।